शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद महाराज ने किया राहुल गांधी को लेकर बोले जा रहे एक बड़े जूट का परदाफाश हम में राहुल गांधी का पूरा भाशन सुना है वो साफ कह रहे है कि हिंदू धर्म में हिंसा का स्थान ही नहीं है राहुल गांधी कहीं भी हिंदू धर्म के विपरीद बात नहीं कर रहे है राहुल गांधी के आदे वक्तव्य को फैलाना अपराद है ऐसा करने वाले को दन्डित किया जाना चाहिए अब राहुल कांधी ने हिंदू समाज को हिंसक बताया है कि नफरत खलाते हिंसे करते हैं इस पर बड़ा विवाद भेला हुआ है समाजी नाराज है बुद्जिवी नाराज है इस माल में आप जिस पद पर है उसकी बड़ी गरिमा है आपकी दर्ब से क्या सदेश जाएगा जुनों ने हिंदू समाज को देखिए हमको जब कोई कहता है कि कववा कांध ले गया तो हम पहले कांध पे हाथ लगाते हैं कि है की नहीं अगर नहीं होता है तब हम कववे के पीछे दौड़ते हैं यह जो बात आप बता रहे हो कि राहूल गांधी ने यह कह दिया कि हिंदू धर्म के विरुद बात कह दी तो जब यह बात हमको बताई गई तो हमने राहूल गांधी का पूरा प्रवचन जो भाशन उन्होंने संसद में दिया था उसको निकाल करके देखा और हमने उसमें पाया कि वो तो ऐसा कहीं नहीं रहा है वो तो कह रहा है कि हिंदु धर्म में हिंसा का स्थान ही नहीं है तो जब वो साप कह रहा है कि हिंदु धर्म में स्थान नहीं है तो फिर उनके उपर ये आरोप लगाना कि उन्होंने हिंदु खर्म के विपरीद कोई बात कही है उनके आधे वक्तवे को अंश को निकाल करके और उसको फैला करके यह हम समझते हैं कि अपराद है दुस्परिचार है और ऐसा करने वाले को दंडित किया जाना चाहिए चाहे वो पत्रकार और चैनल ही क्यों ना गलत है उस व्यक्ति ने जो हिंसा नहीं कर सकता है बाद में उन्होंने कहा कि जो लोग अपने अपने सामने जो अमुक पार्टी के सरकार के लोग हैं उनको देख करके कहा कि आप लोग अपने आपको हिंदू कहते हो और हिंसा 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 नफ्रत कर लाते हो तो उनका कहना केवल उस पार्टी विशे के लिए था हिंदू समाज के लिए उन्होंने पहले ही इसके ठीक पहले जो वक्त अभी दिया है उसमें हिंदू की बात कही है तो हमने पूरी बात देख ली इसलिए हमारे मन में उसके लिए कोई बात है